नमस्कार दोस्तों, SHAKHA9 NEWS में आपका स्वागत है। मैं खुशी नायक। Mumbai में आफत की बारिश ने कहर बरपाया है। मूसलाधार बारिश में अलग अलग हादसे में यहाँ 25 लोगों की मौत हो गई है। भारी बारिश की वजह से Chembur इलाके में landslide के बाद एक दीवार गिर गई। इस हादसे में 17 लोगों की मौत हो गई। मौके पर नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के साथ ही राहत कर्मी जुट गए हैं। vikroli इलाके में एक मकान गिरने से सात लोगों की मौत हो गई है। वहीं भांडुप में एक दीवार गिरने से एक ने जान गंवाई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मृतकों के परिजनों को पाँच पाँच लाख के मुआवजे का ऐलान किया है। Mumbai में मानसून की बारिश आफत लेकर तो आई ही है। Chembur के भरतनगर इलाके में मूसलाधार बारिश के बाद landslide हो गई। इससे एक की दीवार गिर गई, जिसके चपेट में आकर सत्रह लोगों की मौत हो गई। मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मलबे में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने की कोशिश की जा रही है। एनडीआरएफ के साथ ही राहत और बचाव कार्य में स्थानिक प्रशासन भी जुट गए हैं। बीएमसी का कहना है कि Chembur की दीवार गिरने से हुए हादसे में मरने वाले की संख्या बढ़कर सत्रह हो गई है। वहीं दो घायलों को इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने बारिश से हुए हादसों में लोगों की मौत पर गहरा दुख जताया है। सीएम उद्धव ने मृतकों के परिजनों को पाँच पाँच लाख रुपए की राशि की घोषणा की है। साथ ही घायलों को मुफ्त में इलाज कराने का निर्देश दिया गया है। एनडीआरएफ के इंस्पेक्टर राहुल रघुवंश का कहना है, एनडीआरएफ ने मलबे में से दो शव बरामद किए हैं। एनडीआरएफ कर्मियों के पहुंचने से पहले स्थानीय लोगों ने दस शवों को निकाला था। कम से कम सात लोग और मलबे में दबे होने की आशंका है। वहीं किंग सर्कल पर भी जल भराव हो गया है। कांदिवली ईस्ट के हनुमान नगर में भी भारी बारिश की वजह से बुरा हाल है। यहाँ लोगों के किचन तक बारिश का पानी पहुंच गया है। उधर लगातार बारिश के बाद गांधी मार्केट इलाके में सड़कों पर पानी भर जाने से आवाजाही प्रभावित हुई है। मानसून की बारिश से Mumbai जूझ रही है। शहर के तमाम निचले इलाकों में पानी भरा हुआ है। वहीं जगह जगह सड़कों पर जल भराव से ट्रैफिक पर भी बुरा असर पड़ा है। इस खबर में बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।